Hi friends, मैं parvinderkhari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम हितेश वाघेला जी की वीडियो रिकमेंडेशन है। जिस गेम के ऊपर वीडियो बनाने के लिए कहा है वो वाकई में इमॉर्टल गेम है, और सही कहूँ तो इमॉर्टल गेम पर ज़्यादा एनालिसिस अच्छा नहीं लगता, लेकिन फिर भी पॉइंट पॉइंट पर जहाँ लगता है कि समझना चाहिए तो वही एक्सप्लेन करूँगा। बाकी आप गेम के यहाँ लीजिए मज़ा। गेम खेली गई थी सन 2015 में चाइनीज़ ग्रैंड मास्टर Wei Yi, या जिस भी तरह से इसे प्रोनाउंस करेंगे, और उनके सामने थे Lazaro Batista. Friends, Lazaro Batista नाम से मुझे ऐसा लगता है कि शायद अर्जेंटीना का तो नहीं है, एक बार मैं कंफर्म करना चाहूँगा, या स्पेनिश है ये। Okay sorry, Cuban chess master है। यार जो भी हो, लैंग्वेज तो वही बोलने वाले ना। ई फोर के साथ यहाँ वाई ये ने शुरू किया, बतिस्ता का मूव आया c5 sicilian defense का, knight F three, E six, knight C three, A six, bishop E two, knight C six, D four, C takes D four, knight takes D four, then हुआ क्वीन सी सेवन, और इसके बाद यहाँ वाइट का आया castle, knight F six, then bishop आया ई टू स्क्वायर पर, बिशप ई सेवन, then हुआ एफ फोर डी सिक्स, किंग गया एच वन स्क्वायर पर। बिल्कुल सही भी है, ऐसा कुछ होना तो है नहीं खैर वैसे भी। वेल, कैसल अब यहाँ ब्लैक ने किया, देन हुआ queen E one, knight x D four, bishop takes D four, then हुआ बी फाइव, और अब यहाँ वाई ई का अटैक लगना शुरू हुआ है। क्वीन गई जी थ्री स्क्वायर पर, और क्वीन के जी थ्री स्क्वायर पर जाने के बाद फ्रेंड्स इमीडिएट नहीं दिखता है, लेकिन क्वीन ज़रूर किंग के सामने यहाँ पर आ चुकी है। बिशप बी सेवन, क्या यहाँ इस नाइट पर हम प्रेशर कह सकते हैं? नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि पहले यहाँ वाइट ने ए थ्री का मूव चला, और ऑब्वियस है नाइट एक्स ई फोर का सीधा सा मतलब हुआ queen takes G seven check और वो तो चेकमेट के कितना नज़दीक है, जस्ट इस बात को समझाने के लिए मैंने यहाँ मूव दिखाया है। खैर फिलहाल मूव है ब्लैक का, तो उन्होंने भी यहाँ अपने रुक को मूव किया डी एट स्क्वायर पर, रुक को सेंट्रलाइज किया, that's okay. Rook at A goes to E one, white ने भी लगभग वही काम किया, रुक डी सेवन, देन बिशप आया डी थ्री स्क्वायर पर। और फ्रेंड्स बिशप के डी थ्री स्क्वायर पर आने के बाद आपको ये थ्रेट जरूर नजर आ गई होगी, ई पॉन आगे पुशअप होने वाला है। क्वीन गई बी एट स्क्वायर पर, देन क्वीन एच थ्री, और ऊपर से ज़्यादा ज़बरदस्त थी तो चेकमेटिंग थ्रेट आ गई है तो, या फिर नाइट को लेने की बात आ गई है। खैर इस पॉइंट पर simple as simple as that, H six pawn push अच्छा वर्क करता, लेकिन जी पॉन के पुश होने के बाद एफ फाइव और स्ट्रक्चर खराब होने वाली बात हो जाती है। ई फाइव बिशप पर अटैक, क्योंकि बिशप काटना ज़रूरी है ताकि जब पॉन एक्सचेंज हो तो बेटर पोजीशन यहाँ पर ब्लैक के पास हो डिफेंड करने के लिए। बिशप को हटाना पड़ा, वो गया ई थ्री स्क्वायर पर, देन हुआ rook E eight, F takes G six, H takes G six, और फ्रेंड्स यहाँ तक बिल्कुल ठीक है। वाइट ने यहाँ अपने नाइट को रखा डी फाइव स्क्वायर पर, और यहाँ क्या लेने की तैयारियां हैं? मेरे विचार में बिशप को लेने की ही तैयारियां हैं। ब्लैक अगर यहाँ थोड़ी कैलकुलेशन कर पाता तो हंड्रेड परसेंट वो बिशप टेक्स डी फाइव की ही ऑप्शन को चुनता और गेम यहाँ ठीक ठाक चल जाती। ई टेक्स डी फाइव होता और ये पॉन को तो लिया ही नहीं जा सकता, जस्ट सिंपली ये क्वीन काफ़ी परेशान करने वाली रहेगी आने वाले समय में। खैर चलते हैं गेम पर। यहाँ नाइट टेक्स डी फाइव की ऑप्शन को सुना गया। Lazaro हंड्रेड परसेंट कम से कम रुक टेक्स एफ सेवन का मूव एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होंगे। डायरेक्टली यहाँ पर है रुक सेक्रीफाइस और कह सकते हैं चेकमेट की थ्रेट भी है, एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। किंग टेक्स एफ सेवन, लेकिन ऐसा करने के बाद डायरेक्टली यहाँ हो जाता है किंग हंट शुरू, किंग के पीछे भागते रहेंगे अब। Queen H seven check, king के जाने के लिए कौन सा स्क्वायर अवेलेबल है? बिल्कुल नहीं है एफ एट स्क्वायर, क्योंकि बिशप से चेक और चेकमेट हो जाएगी, तो किंग को जाना ही पड़ा ई सिक्स स्क्वायर पर। सॉरी एफ फाइव में होता भी तो भी रुक आकर परेशान करता, तो ई सिक्स स्क्वायर इस किंग के लिए बचा है। देन हुआ ई टेक्स डी फाइव, वो भी चेक के साथ। अब दो ऑप्शन है, इस पॉन को बिशप से लिया जाए, लेकिन बिशप से लेने के बाद भी गेम चेकमेट तक पहुंचती है। बिशप टेक्स डी फाइव का मतलब होगा बिशप टेक्स जी एट, और यहाँ अगले मूव में इसे हम कहेंगे चेकमेट की थ्रेट। तो इससे बचने के लिए क्या करें, ब्लैक यहाँ अपने रुक को लगा सकता है एफ सेवन स्क्वायर का डिफेंस करने के लिए, लेकिन क्वीन जी सेवन चेक होगा। किंग को फाइनली एफ फाइव में आना ही होगा। किंग के भागने के लिए ये जो डी फाइव स्क्वायर हो सकता था वो अब नहीं होगा। रुक एफ वन चेक होगा, और अब क्या कर सकते हैं, ले लेते हैं बिशप को, लो या ना लो, रिजल्ट एक ही आना है, क्वीन एच सिक्स चेक और वो मेट। तो यहाँ बिशप टेक्स डी फाइव ठीक है, लेकिन अब वो हाथ से बाहर जा चुका है। तो Lazaro ने डिसाइड किया कि ठीक है मैं काम करता हूँ, मैं यहाँ चल देता हूँ किंग टेक्स डी फाइव, और फर्दर अगर कोई चेक आएगी भी तो यहाँ डायरेक्टली मैं अपने किंग को लेकर भाग जाऊँगा सी फाइल की तरफ और सेफ हो जाएगा मेरा किंग। लेकिन बिशप से चेक आई और किंग को फोर्स किया गया ई फाइल में, बिशप सेक्रीफाइस है, बिशप टेक्स ई फोर। और यहाँ जिसको समझ में आ गया है वो बहुत बढ़िया है, लेकिन क्वीन एफ सेवन ने मूव के बाद अब लगभग सबको समझ में आ गया होगा कि अगले मूव में कौन सी चेकमेटिंग यहाँ पर थ्रेट दी जा रही है। ये चेकमेट हो गई होगा, मान लेते रुक भी लगा दिया, तो अब करना क्या है, सिर्फ बिशप को बीच में से हटाना है और वो होगी एक बढ़िया सी चेकमेट। तो बिशप एफ सिक्स, ताकि कम से कम वाइट की क्वीन ये चेकमेटिंग थ्रेट ना दे पाए। Bishop D two check, king आया यहाँ डी फोर स्क्वायर पर, देन दोबारा बिशप से चेक आई और किंग को आना पड़ा ई फोर स्क्वायर पर। किंग को भागने नहीं दिया जा सकता। आप फोर्सफुली पूरे ब्लैक के किंग को, ओपोनेंट के किंग को सेंटर में लाए बोर्ड की तरफ, तो जाने नहीं दे सकते। और टू होल्ड रेपिटेशन हो सक हो चुके हैं, तो अगर वाइट को ज़रा भी खतरा लगे तो उसके पास चांस है इस गेम को ड्रॉ कराने का। लेकिन क्वीन बी थ्री, और क्यों, क्या ज़रूरत है अगले मूव में जब मुझे ये चेकमेटिंग थ्रेट नज़र आ रही है तो क्यों ना करूँ मैं। किंग यहाँ से पहले ही एफ फाइव स्क्वायर पर गया और किंग के भागने के लिए कौन सा रास्ता है, ई सिक्स स्क्वायर करना है। अगर यहाँ वाइट की क्वीन चेक देने के लिए आती है, लेकिन चेक क्वीन से दी ही क्यों जाएगी, चेक चेक दी जाएगी रुक से। किंग को जी फोर स्क्वायर पर ही जाना पड़ा, देन हुआ क्वीन डी थ्री और एक और मूव आया, वेटिंग मूव कह सकते हैं। क्या पॉन पुश वर्क करता? नहीं करता। खैर फिलहाल मूव है ब्लैक का। ब्लैक को यहाँ किसी भी कीमत पर एक ब्रिदर चाहिए। यहाँ पर ये चेकमेट की थ्रेट आप सभी लोगों को नजर आ गई होगी। यहाँ हुआ bishop takes G two check कि मेरे पास इनफ मटेरियल है, थोड़ी जान बचाने के लिए थोड़ा बहुत मटेरियल वापस दे देता हूँ। किंग टेक्स जी टू ही करना पड़ा, देन क्वीन से आई चेक, किंग को जाना पड़ा जी वन स्क्वायर पर, लेकिन अब कोई आराम नहीं है। बिशप जी फाइव की कोशिश यहाँ batista ने की तो सही, लेकिन क्वीन से आई पहले चेक और किंग के जाने के लिए एफ फाइव अवेलेबल ही नहीं है। किंग के लिए सिर्फ अब बचे हैं या तो एच थ्री या एच फोर स्क्वायर। पहले रखते हैं किंग को एच थ्री स्क्वायर पर। अगर किंग एच थ्री स्क्वायर पर आया भी तो अगले मूव में डायरेक्टली चेकमेटिंग थ्रेट बना सकते हैं। बिशप टेक्स जी फाइव कर लेते हैं, रुक एफ एट, रुक एक्सचेंज की कोशिश, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। क्वीन से दो चेक पहले, चेक से बचने के लिए रुक ही आएगा बीच में अगले, अदरवाइज वैसी चेकमेट हो जानी है। Rook takes F three, then king को जी फोर स्क्वायर पर ले जाएं, rook G three check, king H five square पर, देन क्वीन से चेक। क्या करें, क्वीन बीच में लगा देते हैं, queen takes F three check करूँगा। तो ये चेकमेट के लिए किंग का एच थ्री स्क्वायर पर जाना निश्चित है। तो ब्लैक ने डिसाइड किया कि ठीक है, किंग को ले जाते हैं एच फोर स्क्वायर पर, बिशप से चेक तो आएगी, किंग के भागने के लिए कुछ गुंजाइश तो रहेगी यहाँ पर, लेकिन चलिए बिशप से चेक भी आई, किंग अब पहुंच गया एच थ्री स्क्वायर पर। और फाइनल मूव यहाँ पर Wei Yi का था बिशप का ई वन स्क्वायर पर जाना। मेरे ख्याल से एक्सप्लेनेशन की जरूरत ही नहीं है कि अगले मूव में क्या थ्रेट है, ये चेकमेटिंग थ्रेट है। चेकमेट से बचने के लिए रुक एफ एट कर लेते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, रुक टेक्स एफ एट हो जाएगा। ऑब्वियस है क्वीन टेक्स एफ एट का मतलब होगा क्वीन जी टू चेक और वो मेट होगी। तो यहाँ पर sorry from exactly from here queen को यहाँ इस जी टू स्क्वायर के डिफेंस से नहीं हटा जा सकता। जैसे तो क्या होगा, क्वीन से चेक दे देते हैं, उम्मीद इसमें कि बिशप को बीच में लगा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। किंग को एच वन स्क्वायर पर ले जाओ, क्वीन बी सेवन चेक, रुक बीच में आ जाएगा इस बार चेक देने के लिए, किंग को जी फोर स्क्वायर पर ही जाना होगा, then queen G two check, king H five square पर ही जाएगा। और अब क्या करें, रुक से ही चेक दे दो, रुक से चेक देंगे, बिशप बीच में लग गया, then rook takes H four check, और एक बेहतरीन एग्जाम्पल होगा ये चेकमेट का। तो फ्रेंड्स बिशप के ई वन स्क्वायर पर आने के बाद यही कारण रहा चेकमेट करने और रिजाइन करने का लार्जो Lazaro batista का। तो फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी गेम हितेश वघेला जी ने हम सभी लोगों को बताई, मुझे उम्मीद है आप लोगों को भी ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स, सजेशंस, रिकमेंडेशंस का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching, bye for now.